वेल्कम स्टुडेंट्स जैसा कि आप देख पा रहा है आज हम आपको चैप्टर 11 हिस्ट्री का है 28 अतापदी में नई राजनीतिक शमीकरन के बार में आपको श्टडी कराएंगे ठीक है तो चलते हैं हम अपनी जो है टॉपिक तो जैसा कि आप देख पा रहा है इसमें ठीक है यहां से है कि और एंग्जेव की मृत्वी के बाद मुगल समराज का तेजी से पतन हुआ राजपूद पेश्वा बाला जीवी स्वनात की नितिर्थ में मराठे और बंदा बहादूर के नितिर्थ में सीखोले शिग्र ही अपनी अप्रिशतन ताग गोशने कर देग यानि कहा गया है कि जैसे ही और एंग्जेव की मृत्वी हुई ठीक है तो उसके बाद जो है मुगल समराज पूरी तरह से पतन होना तेजी से पतन होना शुरू हो गया राजपूत पेश्वा यह सब जो थे मराठे उन लोगों ने अपने-पनी स्वतंदरता की गोशना कर तो अब यहां पर देखेंगे हम देख रहे हैं कि मुगल समराज के पतन का कारण क्या था यानि मुगल जो है सम्राज यहां पर बताया गया है की पतन हुए शसका उसका कारण क्या था तो बाद के मुगल सासक यानि बाद में जो मुगल सासक उनके इस्तिति क्या थी तो अरंग जेव का सबसा उड़ा पुत्र बादूर्शा ठीक है उनका नाम था बादूर्शा जो 1737 में सिहासन पर बैठा उस समयवा 65 वर्श को हो चुका था 1712 सी में उसके मुर्यत्ति हो गई उत्रा धिकारे के लिए भीशन स्रंगर शुरू हुआ जिसमें सैयद बंधूओं हुसाइन अर्य अली और अब्दुल्ला ने जो दो सक्ति अमीर थे राज निर्माता किंग मेकर्श की भूम का निवाई उनके सड़यंत्रू से समराज काफी कमजोर हो गया बाद के मुगल सासक अयोग्य थे जैसा होना चीव ऐसा नहीं थे और उनमें एक विशाल समराज पर सासन करने का कौशन नहीं था 1719 स्वी में सयद बंधूं मुहम्मद सा को शिहासन पर बैठाया मुहम्मद सा के सासन काल जो 1719 से 1749 स्वी के बीच बताया जाता है में एक एक करके कई प्रांत जिसे दक्कान अबद बंगाल और रूह हेल खंड मुगलों के हाथ से निकल गए इन प्रांतों शुवों के गवर्नर स्वतंत्र सासक बन गये मुगल समराज सिकुड कर काफी छोटा हो गया अब मुगल समराज कंतरगत दिल्ली के आसपास के केबल कुछ छेत्र ही रह गये थे ठीक है अब यहाँ पर देखते हैं बिदेशी आक्रमन बिदेशी आक्रमन के कारण भी जो है बिगटन हुगा तो दूसरा पॉइंट है बिदेशी आक्रमन 1749 इसमें भारश जिसे इरान कहा जाता है के सासक नादि साह ने करनाल में मुगल शेना को पराजित कर दिया इसके बाद नादीर शाह दिल्ली आया अयोग्य मुगल शमराठ ने आक्रमन कारी को अपना सारा खजाना सौप दिया नादीर शाह ने दिल्ली पर कबजा करके हज्यारों बेगुनाहों को मौत के घाट उतार दिया नादीर शाह प्रशिद, मियूर, शिहाशन तक्त, ताउस और कोहिनूर, हीरा सही बेशुमार धन दौलत लेकर अपने देश लोट लिया नादीर शाह के आक्रमन से मुगलों की कमजोरी जग जाहिर हो गई इसके बाद अफगान सासक, अहमद साह, अबदाली के आक्रमन, नूंका ताता लग जया अहमल साथ अबदाली अफगानिस्तान का सासत था 1757 श्वी में उष्णे भारत प्राक्रवन किया और दिल्ली तक चुड़ गया 1769 श्वी में उष्णे पंजाब के अंतिम रूप में जीत लिया मुगलों ने मजबूर होकर अफगानों का स्यामना करने के लिए मराठों की मदद लिया इसके प्रणाम सुरूप अहमद साथ अबदाली अब मराठी के बीच युद्ध की स्थिति उत्पनों गई अहमद साह ने 1761 श्वी में पानीपत के युद्ध में मराठा सेना को हरा दिया इस हार सेना केवल मराठे काफी कमजोर हो गया वेल मुगल समराज का पत्त भी बहुत तेजिश हुआ दीशरा कारण है मुगल सासा का विगटन का वह है औरंग जेव की धार्मिक नीती किसकी औरंग जेव की धार्मिक नीती क्या है उनकी धार्मिक नीती तो हम देखते यहां कि आरंग जेव की धार्मिक नीती का सामराज की स्थीती पर काफी हानिकारे प्रभाब पड़ा उसने सीखों, मराठों और राजपूतों की सहान भूतिक हो दी थी उसने अपने जीवन के अंतिम पचीस बर्ष जहां तहां उठे विद्रों के दवाने में ही बिताने पड़े चौथा पॉइंट है कि राजपूतों, शीखों और मराठों की सक्ती में उभार तो राजपूत, मराठा और शीख अपने बहादुरी के लिए जाने जाते थे उनकी सक्ती में उभार के कारण मुगल स्वामराज नहीं सिर्फ कमजोर हुआ बलकुस का पतन भी होगे तो ये आपका पतन के कुछ कारण थे, जो चौर पॉइंट यहां थे ठीक है, कि मुगल सासक जो था क्यों पतन हुआ अब देखते हैं राजपूत, राजपूत यहां जो आ रहा है, राजपूत की क्या श्तिती थी तो आरंग जेव का राजपूतों के साथ संबंध कभी भी प्रेम पुर्वक नहीं रहा जो आरंग जेव थे, उनकी जो संबंध होना चाहिए, भाईचारा होना चाहिए, प्रेम पुर्वक जो है और राजपूत के साथ कभी नहीं रहा था साज अहां के मृत्यूत के बाद, उनके चारों पुत्रों के बीच हुए उत्राधिकार की युद्ध में मेवाल के राजा जस्वन सिंह, रठावर ने औरंग जेव का साथ नहीं दिया था जब 1678 सिंह में जस्वन सिंह मृत्य हुई तो औरंग जेव ने उनके पुत्र को मेवाल की गद्दी में बैठने की अनुमती नहीं दे इसके प्रणाम सरूप मारबाड और मेवाड के राजपूत आपस मिल गये उन्होंने अपनी स्वतनतरता की घोशना कर दी और मुगलों के विरुद युद्ध छेड़ दिया बाद मेवरंग जेव ने मिवाड के राजपूतों के साथ मिल मिलाप करके युद्ध को शमप्त करने के प्रयास किया ये देखे ये जैपूर का हावा महल है ये जो है जैपूर का हावा महल दिखाया गया है राजा जै सिंग ने जैपूर शहर का निर्मान करवाया ये शे गुलावी शहर के नाम से भी जाना जाता है गुलावी शहर के ने कहा जाता है किस सर को कहा जाता है तो जैपूर शहर ठीक है याद रखिएगा उन्होंने जैपूर दिल्ली वनारशी और उज्जैन में आकाश बतारों का बैज्ञानिक अधियन के लिए खगूल शाला का भी निर मान करवाए उन्हों नों जो संग ते उदिली व में जीन यह सब जगूमी जव बतार मंदल का निर्मान करवाए उसके आज सीख के इस ठीती दसा क्या थे उस्य में तो औरंग्जेव की धार्मिक नीती में धार्मिक नीती से सीखों में भी असंतोस फैल गया गुरू तेग बहादूर का औरंग्जेव के आदेश पर बध कर दिया गया था मुगलों ने 1704 इसी में आनंदपूर के कीले पर हमला कर दिया गुरू गुविंसी ने बहादूरिश मुगल शेना का सामना किया इस युद्ध में उनके दो पूत्र जो रावर्शिंग और फटेश सिंग की को मुगलों ने बंदी बना लिया और उन्हें इसलाम धर्म कबूल करने के लिए कहा इसलाम धर्म को मानने से इनकार करने पर औरंगजेव ने उन्हें दिवार में जिन्दा चिनवा दिया गुरू गुविंसी की दो युवा पठानों ने महराष्ट में छूरा घोप कर हत्या कर दिया गुरू की बीरता ने शीखों के मुगलों के अविरित अपना संगर्श चारी रखने के प्रसायन किया आगे चलकर शीखों ने योग सरदारों के नितृत्व में अपनी बारह मिशलों में संगठित किया 28 सताबदी में उनका अधिकार छेतर जम्मू से रावल पिंडी तक फैला हुआ था रंजीत सीन 1780 से 1849 के बीच की जो श्टोरी बताया गया है सीखों के एक मिशल के सरदार थे उन्होंने अपने सैन और प्रसाशनी गुनों का उप्योग करके बिभिन सीख समूहों को एकता के शुत्र में बांधा तता एक शक्तिसाल इस्षीख राजी के स्थापना की उन्होंने लहोर को अपनी राजधानी बनाया 1801 में उन्होंने महराजा अर्थात एक महान राजा की उपादी धारन की महराजा रंजीत सिंग अपने राज्जी में एक अत्यधी कुशल प्रसासनिक ब्यवस्था स्थापित की यहाँ पर देखे अब आपको कुछ केस स्टेडी से रिलेटेड है तो पहला केस स्टेडी में मराठा की बात करें हैं अभी 1630 सिस्वी के आरंभिक वर्षों में मराठा काफी सक्ति साली हो गए थे सिवाजी 1627 से 1680 सिस्वी में मराठों को सरवाधी की योग और कुशल ने तर्थ प्रदान किया उसके बाद सिवाजी की बात आती है तो सिवाजी ने तोरण चाकन और पुरंदर शहित अनेक किलो पर कबजा कर लिया उसके बाद उन्होंने कोंकन छेत्र का रुख किया जो पश्मी घाट की पहाड़ियों और महाशागरों के बीचिस थे था 1669 में बीजापूर के शुल्तान ने अपने शेनापते अफजल खा के मराठो की शक्ति को चलने के लिए भी जन सिवाजी ने अफजल खा को अपने जाल में फसा कर मार डाला और एंग जेब ने दक्कन के मुगल गवर्नर साइस्था खा के सिवाजी का दमन करने कादेश दिया 1663 हिस्वी में सिवाजी ने साइस्था खान के च्छाबनी पर हमला कर दिया इस हमले में साइस्था खा घायल हो गया और उनका पूत्र मारा गया इसके बाद औरंग जेब ने सिवाजी से निवटने के लिए मिवाड के राजा जैसिंग को एक बिसाल सेना के साथ भेजा 1663 में राजा जैसिंग के कहने पर सिवाजी साही दरवार में आये जहां उनके साथ आपमान जनक विभार किया गया तथा उनके पुत्र संभाजी के साथ नजर बंद कर दिया गया सिवाजी इस नजर बंदी में नौ माह तक रहे और किसी परकार वहां से निकल भागे तथा दक्कन पहुँचे 1614 सी में सिवाजी ने राजा की पदवीधारन की उनौने छत्रपती और देव राजिगुपाधी की धारन की उन्हेंने ब्रहमन और गाय की रचा करने और धर्म के पतपर चलने की सफथ ले 1680 वी में मृत्ति होने तक उन्होंने एक बिसाल मराठर राजी के स्थापना कर ली थी वाना केवल शफल सेनापती थे बल्क एक योग प्रिशासक भी थे राजगाज के देखवाल हे तो उन्होंने आठ मंत्रियों की एक मंत्री परिशद गठित की थी जिसे आश्ट प्रधान कहा जाता था मंत्रियों में पेशवा अथ्वा प्रधान मंत्री शर्वधिक महत्पूर्ण होता था उसके बाद आते पेशवा पेशवा की क्या स्थिती थी तो सिवाजी का उत्राधिकार ये उनका बड़ा पोत्र सम्भाजी बना 1681 में और अंजेव दक्कन पहुँचा उसने मराठों को कुचलने का प्रयास किया किन्तु इसमें वह अशफल रहा 1723 में तक मराठा राजी की सक्तियां पेशवा के हाथों में केंद्रित हो गए पूना जो की महराष्ट में है पूना मराठा राजी की राजधानी बना पेश्वा बालाजी विश्वनात जो 1714 से 1720 इस्वी की बाती बताई गई है और उसके पूत्र बाजीराब प्रथम 1720 से 1740 इस्वी निमराठे शक्ति को स्तुरूर दिर्ध बनाया मुगल समराज की कमजोर इस्थिती को देखकर बाजीराब प्रथम ने उत्तर भारत में अपने शासन का परसार करने का यूजन बनाई उस समय सासन चला रही सवी सक्ति साली मराठा सरदार भोशले सिंधिया और होल कारो ने शामराज बिस्तार में बाला जी का साथ दिया उन्होंने मराठा राज शंग की भी अस्थापना की 1714 सिस्वी में बाजीराव की मृत्ति हो गई वह एक बहादूर शेन पति था उसने धिकांस राज्यों के सासकों से चौथ और सरदेश मुखी वशूल की मराठो का सैन अभियान बाजीराव प्रथम के बाद उसका पुत्र बाला जी बाजीराव उसका उत्तरा धिकारी बना उसने उत्तर और दक्षिन भारत में मराठा शक्ति का विस्तार किया उसने मालवा, गुजरात और बुंदेल खंड पर मराठो की पकड़ को मजबूद बनाया उसने जैपूर, कोटा, बुंदी और राजस्थान के अन्य शास्कों से कर्बशूल किया इस परकार मुगलों का सासन होने के बावजूद बास्त्विक सक्ति मराठो के हाथों में थी उसके बाद आता है, पानी पत की तीसरी लडाई यह महत्रपूर्ण है, याद रखिएगा जो 1761 की बताई गई है मराठों ने एक-एक करके अनेक परदेशों को जीत लिया वो इप पंजाब तक पहुँच गया और उसे अहमद साह अवदाली के पुत्र से छीन लिया इस सैन अभियान, अभियानों के कर अनेक सासक मराठों के खिलाप हो गए 1761 हिस्वी में अभिदाली की सेनाओं ने पानिपत की तीसरी लडाई में मराठों को पुर्णता परास्त कर दिया इस पराजे से मराठा राज शंग की जवर्दस्त जटका लगा अब वह पांच स्वतंत्र मराठा राज्यों बट गया मराठों के पास अत्यधीक विशाल सेना थे वही महान योध्या भी थे कुछ मराठा सरदारों जैसे कि गवालियर के सिंधिया, बडावदा के, गाईक वाड और नागपूर के भौशले ने अपने अपने छेत्रों में कूशल प्रसासनिक विवस्था कायम की उनके सासनकाल में क्रीसी और वानिज्य का भिकास हुआ किन्तु उनमें एकता का भाव था वे अंग्रेजों के बिरुध तीसरे मराठे युद्ध 1817 इस विशा, 1818 से भी पताए गया में अपने प्रदेशों की रच्छा करने बिफल हो गए अनिश्वतंत राज अब देखिए अनिश्वतंत राज की बाते आ रही है कि कौन-कौन श्वतंत था ठीक है तो पहली आती है बंगाल मूर्शीद कुली खाँ खान को 1717 इस्वें बंगाल का सुविदार र्योक्त किया गया जहां 1727 इस्वें में अपने मृत्ति होने के तक वो एक स्वतंतर सासक के रूप में सासन करता रहा उसके उत्राधिकारी सुज्जावदीन खार और अलिवर्दी खार ने बंगाल की प्रतिष्ठा ब्रिधी की और उसने मुगल शमराज लगवग स्वतंतर बना लिया किन्तु 1751 इस्वें में उसने मराठों के साथ एक संधी की जिसके अनुशार उडीसा के प्रदेश मराठों के हवाले कर दिया इसके अत्रिक्त मराठों को बंगाल से चाउत के रूप में 12 लाख रुपे देने तक देना तै किया गया अलिवर्दी खान हलां की एक योग प्रशासक था किन्त हुआ अंग्रेजी इस्ट इंडियां कम्पनी की बढ़ती शक्ती से अनजान रहा अलिवर्दी खान का उत्राधिकारी सिरा जुद्धावला शुरू से ही अंग्रेजों की बढ़ती हुई महात्वकांचा के प्रतिस्चीत था और उन्हें नियंतरन में रखने का इराधा रखता था अंग्रेज भी सिरा जुद्धावला को अपने अधीन करना चाहते थे इसके प्रडाम शुरूब 1757 निश्वी में पलासी का युद हुआ याद रखेगा पलासी का युद 1757 निश्वी में हुआ था जिसमें सिरा जुद्धुल्ला की पराज़ा हुई और वह मारा गया इस युद के बाद बंगाल में अंग्रेजु की शक्ती और शक्ता काफे बृती हुई अब अवध की बात आते है सोतंत्र अवध राज के स्थापना सादत खाम द्वारा की गी उसके बाद उसका भतीजा सफदर जंग अवध का शाशक बना उसकी योगता को देखती हुए मुगल समराथ ने उसे अपना वजी प्रधान मंत्री भी निक्त किया सफदर जंग के बाद उसके पुत्र शुजावदुल्ला ने 1754 निस्वी में अवध के शाशन की बागड़ अपने हाथों मिलेगी सुजावदुल्ला बंगाल के नबाब मीर काशिम और मुगल समराथ सह आलम दितिये कि सन्योक्त शेना और अंग्रेजों के बीज 1764 निस्वी में बक्षर का युद हुआ इस युद में अंग्रेजों की बिजय हुई और सुजावदुल्ला को अवध की नबाबी गवानी पड़ी किन्तों अंग्रेजों ने 1765 एस्वी में खुई हिलाहवाद की संधी द्वार अवध सुजावदुल्ला के को बापस कर दिया वास्ता में देखा जाए तो अवध का नबाब अब अंग्रेजों की अधीन हो गया था उसके बाद आता मैसुर मैसुर पर एक हिंदु राजा का शासन था सेना के एक अधिकारी हैदर अली ने 1761 में उसका तक्ता पलड़ दिया और मैसुर के सिहासन पर कबजा कर लिया बाद में उसने अनेक प्रदेशों को जीत कर अपनी शामराज का विस्तार किया उसने मराठो निजाम और अंग्रेजों के बिरुद अनेक ललाइयां लड़े हलाएं के पढ़ा लिखा नहीं था किन्तु वह एक कुशल प्रसासक शिद्ध हुआ हैदर अली का उत्रादिकार उसका पुत्र टिप्पु सुल्तान बना जो एक योग सेना पती था उसने अपनी सेना का अधुनीक करिन किया और एक अधुनीक नौशेना तयार की अंग्रेज उसे अपना स्तरवधिक खतरनाक दुशन मानते थे देखे ये हैं टिप्पु सुल्तान का दिया हुआ चित्र बुक में अब देख पा रहे हैं ये हैदर अली का पुत्र था और इसे अंग्रेज बहुत डरते थे उसके बाद आते हैं जाट सासक जाट लोग क्रिशक थे और दिल्ली आग्रा वा मतुरा के आसपास के छित्रों में रहते थे उन्होंने मुगल शमराट और अंग्जेव के द्वारा अपनाएगे उत्त पिडन की नीती तथा मुगल अधिकारियों की मनमानी के बिरुद कई वार भी द्रोगिया और अंग्जेव की मृत्ति के बाद जाट अपने नेता चूडा मन के नेतुर्त में एक मजबूत सक्ती की रूपनी उप्रे जाट राज के स्थापना चूडा मन और उसकी भतीजे बंदन सी बदन सी इत्वारा की गई उन्होंने जाट स्राज को काफी सक्त साली बढ़ाया सूरज मल के राज में जाटों की शक्ति अतिदिक मजबूत हो गई और वे गोरब के सर्वोच शिखर पर पहुंच गए जाट राज की राजधानी भरतपूर थी राजा सूरज मल को एक अत्यांत योग प्रसासक और बीरशैनिक और बुद्धिमान राजनेता की रूप में जाना जाता है उनका राज एक बिश्तर छेतर में फैला हुआ था सूरज मल की मृत्तिय के बाद चाट सक्ति का पतन होने लगा उसके बाद आता है द्राबाद देखे ये जो है है द्राबाद का चार मिनार है ठीक है चार वेरा दिखाए गया है जो हैद्राबाद में निजाम उल्म मुल्क आसफ जाह ने श्वतंतर था यानि श्वतंतर हैद्राबाद राज के स्थापना की थे उसने कई मुगल सासकों के अधिनकारे करके अपनी योगता सिद्ध की है आसफ जाह दक्कन के छह मुगल सुबों की गवर्नर था और उसे खान एक खाना की उपाधे दी गई थी उसने दिल्ली के अमीरों की शक्ति का दमन किया उसने दक्कन में आसीरगड़ और बुरहानपूर के कीनों पर कबजा करके अपनी ज्थीती मजबूत की मुगल समराट मुहम्मद साह ने उसे 1722 इस्वी में मुगल समराज का वजीर निउक्त किया किन्तु उसे प्रसाशन के मामलों में पूरी छूट नहीं थी इसलिए अपना प्रव भुत्व स्थापित करने के लिए दक्कन के इलाकों में आ गया उसे वहां स्वतंत्र हैदरावाद की राज के स्थापना की 1748 इसे में अपना यानि अपनी मृत्वी होने तक उसे कुषल प्रसाशनिक और राजस्र विवस्ता स्थापित कर ली थी बाद में उसके उत्राधिकारी हैदरावाद की निजाम कहलाएं तो इस तरह सज है ये चैप्टर खत्म हो जाती है और इसके जो है प्रशन उत्तर, question with answer आप खुद से बनाएंगे इसका question objective का जो है हम PDF कल घेज देंगे ठीक है तो आज ये चैप्टर खत्म होती है इतिहास क इसके बाद geography दो चैप्टर बच रही है और civics दो चैप्टर बच रही है जो आगे हम study कराएंगे, thank you